क्या मिजाज है Kurukshetra का?
इस बार तो केजरीवाल ही आएगा यहाँ से।
नवीन जिंदल जी हैं, उन्होंने कोला घोटाला कर रखा है, भ्रष्ट नेता हैं। जो हमारे डॉक्टर Sushil Gupta हैं वो एक ईमानदार व सच्चे लीडर हैं, वो पच्चीस मई को बहुत ज़्यादा वोटों से जीत दर्ज करेंगे।
इन्होंने पहले जातिवाद बहुत फैलाया, आपस में जाट नॉन जाट किया।
Arvind Kejriwal अपनी रिहाई के बाद आज पहली बार Haryana में रोड शो कर रहे हैं। इंडिया अलायंस और आम AADMI PARTY के उम्मीदवार Sushil Gupta के समर्थन में ये रोड शो चल रहा है। लेकिन अहम बात यह है कि Arvind Kejriwal ने न केवल अपनी अच्छी शिक्षा, फ्री इलेक्ट्रिसिटी वाले कार्ड पे आज Haryana के लोगों से वोट मांगा, बल्कि अग्निवीर जैसे स्कीम्स को खत्म करने और चीन से जमीन वापस लेने जैसे मुद्दों को भी उठाया है। इस वक्त आपको दिखाई देगा गाड़ियों का काफिला जा रहा है। यहाँ जो स्थानीय लोग हैं उनसे समझते हैं आखिरकार आ, क्या ये कार्ड जो Arvind Kejriwal अब खेलने की कोशिश कर रहे हैं चुनावों में, लोकसभा चुनाव में, उसका असर पड़ता हुआ दिख रहा है। आप नाम क्या है, किस पार्टी
मेरा सुनील कुमार है। मैं सबसे पहले तो मीडिया के जितने भी मतलब दर्शक हैं उनको धन्यवाद बोलूंगा।
किस पार्टी से हैं आप?
मैं आम AADMI PARTY से।
आम AADMI PARTY के कार्यकर्ता हैं।
यस।
तो आपके नेताजी कह रहे हैं यहाँ भगवंत मान की रिश्तेदारी है, पेहोवा से कोई वोट जो है बीजेपी को ना पड़े।
बाबूजी इतनी बार टी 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 करवा देंगे कि ये जो जुमलाबाजी दिखा रखा है ना इनको, भाई ई वी एम मशीन खराब हो गई, उसको सोधी नहीं आने देंगे। इतनी भारी मोटर जीत रही है आम AADMI PARTY यहाँ से, इतनी भारी मोटर जीत रही है, सोच भी नहीं सकते, अंदाजा लगा सकते आप।
ठीक है, आपको एक और चीज, अहम चीज दिखाई देगी Haryana में और Kurukshetra में, ये जो आप बंधन देखेंगे, गठबंधन का असर मैं आपको दिखाता हूं। ये जो पूरा फटका जिसको कहते हैं, इसमें आधा आम AADMI PARTY और आधा कांग्रेस का फटका है। ये आइडिया किसका है?
ये जी मेरा है जी। और दो हज़ार ग्यारह से हाँ जी, देखो पहले धूप का बचाव जरूरी है।
डंडा और छाता एक साथ बांध रखा है,
और दो हज़ार ग्यारह से नाम तो मनोज अन्ना के नाम से लोग पुकारते हैं, रेवाड़ी से हूँ जी मैं। और दो हज़ार हाँ जी, और क्योंकि धूप का बचाव बहुत जरूरी है।
पुराने समर्थक हैं केजरीवाल के। ठीक है, तो ये एक अहम चीज। में क्या नाम है सर आपका, आप यहीं के रहने वाले हैं?
हाँ जी, यहाँ के रहने वाले।
Arvind Kejriwal आपके इलाके में आए, कहा इन्होंने कि अगर बीजेपी को वोट दोगे तो मुझे जेल भेज दिया जाएगा, अगर मुझे जेल से बाहर रखना चाहते हो तो आप इंडिया अलायंस को वोट दो। कितना असर पड़ रहा है इन बातों का?
बिल्कुल बहुत असर पड़ रहा है, बिल्कुल सही कहा जी इन्होंने।
क्या मिजाज है Kurukshetra का?
इस बार तो केजरीवाल ही आएगा यहाँ से, कां, कांग्रेस के साथ, इंडिया अलायंस है।
इंडिया अलायंस, क्या कारण है, क्या वजह है इसका?
कारण यही कि जो काम वादे करते हैं मोदी जी, वो उधर गुजरात की तरफ ही सारा पैसा लगाया जा रहा है। यहाँ Haryana में यहाँ क्या लगाया, यहाँ एक हमारा पुल है यहाँ पे, इसको बनते दो साल हो गए, किसी पब्लिक से पूछ के देख लो क्या क्या बन गया वो?
किसी पार्टी के कार्यकर्ता है?
नहीं जी, बिल्कुल नहीं। मैं हाँ जी बिल्कुल।
स्थानीय आजाद। आपका नाम क्या है बॉस? हर्ष। हर्ष, कहाँ के रहने वाले आप? पेहवा। पेहवा बाजार से ही हैं।
हाँ जी।
ये बताइए कि जो आज मुद्दा जिस तरह का Arvind Kejriwal ने यहाँ उठाया, ये कहा कि अगर आप मुझे जेल भेजना चाहते हैं तो बीजेपी को वोट दें और जेल से बाहर रखना चाहते हैं तो आप इंडिया अलायंस को वोट दें, तो क्या ये चुनावी मुद्दा यहाँ बनता हुआ दिख रहा है?
हाँ, एक्चुअली ये यहाँ के एक पुल तक तो तैयार हो रहा नहीं, डेवलपमेंट की बात की जाए तो पुल तक तो तैयार हो रहा नहीं, चौक पे चौक पे पांच साल लग चुके हैं। तो यहीं पे हम तो अपना डेवलपमेंट लोकल के एरिया से देखेंगे तो ये यहाँ पे तो कुछ भी हमें डेवलपमेंट कुछ भी डेवलपमेंट कर
काम नहीं हुआ ये कह रहे हो, तो इस, इसके पीछे किसको जिम्मेदार मानते हैं?
बीजेपी गवर्नमेंट ही बीजेपी की है, तो इस टाइम गवर्नमेंट जिम्मेवार होगी और कौन होगा।
ठीक है, लेकिन आमतौर पे देखा जाता था कि Kurukshetra में पिछले दो बार से तो बीजेपी जीतते आई है और उसमें भी जो वोट बैंक है, चाहे वो ब्राह्मणों का हो या ओबीसी समाज का हो या दलित वोट बैंक में भी बड़ा चंक बीजेपी को जाता था, तो उसमें क्या फेरबदल होता हुआ दिख रहा है?
एक्चुअली अब हम तो अपने शहर की डेवलपमेंट के हिसाब से ही देखेंगे, पर हमें तो कुछ भी यहाँ का डेवलपमेंट की नाराजगी है बिल्कुल।
नाराजगी है आपके? ठीक है।
हम
और ये जो आज नया कार्ड आपने सुना, मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal कह रहे थे कि चीन की जमीन वापस लेंगे, अग्निवीर स्कीम को खत्म करेंगे, हम परमानेंट करेंगे।
नहीं, एक्चुअली देखो देखा जाए तो अग्निवीर स्कीम कोई गवर्नमेंट को बॉर्डर पे बंदे खड़े होते हैं, आ, कोई उन्हें सिक्योरिटी तो चाहिए, ऐसे थोड़ा ना भाई सोशल सिक्योरिटी चाहिए, ऐसे थोड़ा ना भाई
Haryana के लोगों के बीच ये मुद्दा है।
है।
ठीक है, आपका नाम क्या है सर, किस पार्टी से? आप किसी पार्टी से हैं?
जयपाल शर्मा, हाँ, आम AADMI PARTY.
आप आम AADMI PARTY वाले हैं। चलिए, तो हम आम लोगों से भी यहाँ बात करने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है सर आपका?
कर्मजीत अंटाल।
तो आप किसी पार्टी से नहीं हैं।
नहीं जी, किसी पार्टी से।
तो ये बजाय क्या बताइए, क्या माहौल है Kurukshetra में, पेहोवा में क्या माहौल है इस वक्त, किन पार्टियों के बीच लग रहा है,
Kurukshetra में क्या है जी, हमारे यहाँ तो बीजेपी के खिलाफ माहौल है।
क्या वजह है?
वजह तो ये दस साल में पिछली बार दो हज़ार चौदह में भी मोदी को बनाया और खट्टर सरकार बनाई, दो हज़ार उन्नीस में भी बनाई, लेकिन डेवलपमेंट कुछ नहीं किया। ये नौकरियों का बेरोजगारी बहुत ज़्यादा जी, महंगाई बहुत ज़्यादा, किसानों के साथ बहुत तशद्दुद की है। सबसे बड़ा मुद्दा किसानों का है। जो किसानों के साथ किया ना, किसान वर्ग उसको भूलेगा नहीं सारी उम्र।
ये मैं सुन रहा हूँ यहाँ पे कि जो ग्रामीण इलाका है जहाँ जाटों का बाहुल्य है, जाट बिरादरी जहाँ रहती है, वहाँ बीजेपी का विरोध है। जहाँ सिख समुदाय से आप जैसे भाई साहब यहाँ खड़े हैं, वहाँ बीजेपी का विरोध है, नैरेटिव बनाया जा रहा है। लेकिन इसके अलावा भी तो बहुत बड़ा वोट बैंक है ना Kurukshetra में, जिसके दम पे बीजेपी मान के चलेगी कि उनके कास्ट कॉम्बिनेशन में वो जीत सकते हैं यहाँ से।
जैसे एस सी वर्ग है, एस सी वर्ग में भी हमारे गांवों में जाट, इन्होंने पहले जातिवाद बहुत फैलाया, आपस में जाट नॉन जाट किया, दोनों जातियों के दड़े। अब लोगों को समझ आ गई। जैसे एस सी वर्ग और ये सामान्य वर्ग है, मैं तो जाट समुदाय से आता हूँ।
आप किस समुदाय से आते हैं? मैंने जानबूझ के सवाल आपसे पूछा कि अभय चौटाला भी चुनाव में है, तो अगर वो वोट बैंक काटते हैं तो नुकसान तो इंडिया अलायंस का होगा।
अभय चौटाला को तो अमित शाह ने टिकट दी हुई है जी। हम सब जाटों को बता भी अमित शाह की टिकट दी हुई है। वो वहां से दिल्ली से टिकट लेकर आया, ना कि अपनी पार्टी की टिकट ली उसने।
अच्छा, ऐसा क्यों लग रहा है आपको?
बिल्कुल लग रहा है जी, वो वोट काटने के लिए उन वो संघर्ष में खड़े जाटों के साथ। जो पार्टी, हम तो उसको वोट करेंगे जो पार्टी बीजेपी को हराएगी। बीजेपी को हरा रहा है गठबंधन, तो हम गठबंधन को वोट कर रहे हैं।
आ, तो अलग अलग मुद्दे हैं शहर में। आप अगर Kurukshetra के शहरी इलाकों की बात करें तो वहां पे आपको मिक्स्ड इस वक्त विचार मिलेगा, लेकिन इस वक्त जिस रैली में हम आए थे रोड शो में, Arvind Kejriwal का पहला रोड शो, उनको देखने के लिए ये पेहोवा विधानसभा है जहां से संदीप सिंह विधायक हैं, पूर्व मंत्री हैं, उनको लेके अलग नाराजगी बाजार में आपको दिखाई देती है। आम लोगों के बीच काफी अलग अलग मुद्दे हैं जो स्थानीय विधायक के खिलाफ है। अहम बात यह है कि Kurukshetra लोकसभा वही सीट है जहां से नायाब सिंह सैनी यानी कि Haryana के मुख्यमंत्री भी वास्ता रखते हैं, वो यहीं से सांसद बने थे। नवीन जिंदल को बीजेपी ने चुनावी रण में उतारा, लेकिन Arvind Kejriwal अब इस चुनावी रण में एक अलग तरह का नैरेटिव सेट करने की आज कोशिश कर रहे हैं, इमोशनल कार्ड खेल रहे हैं। ये भी कह रहे हैं कि अगर आप मेरी रिहाई चाहते हैं तो इंडिया अलायंस को न केवल Kurukshetra में वोट करें बल्कि पूरे Haryana में वोट करें। आखिरी सवाल हम लोग यहाँ जरूर लेंगे, आपसे मैं जानना चाहूंगा, नवीन जिंदल एक बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, है ना, आ, तो उनको उनके पास तमाम तंत्र है बीजेपी का, अपना एक चुनाव लड़ने के लिए भी एक बड़ी मशीनरी चाहिए होती है, वो है, उसके सामने कैसे इंडिया अलायंस टिकेगा?
जो नवीन जिंदल जी हैं उन्होंने कोला घोटाला कर रखा है, भ्रष्ट नेता हैं। जो हमारे डॉक्टर Sushil Gupta हैं वो एक ईमानदार व सच्चे लीडर हैं, वो पच्चीस मई को बहुत ज़्यादा वोटों से जीत दर्ज करेंगे।
ठीक है, तो ये ज्यादातर आपको यहाँ निश्चित रूप से, क्योंकि रोड शो यहाँ से खत्म हुआ है तो आम आदमी पार्टी के कई सारे समर्थक भी हैं, लेकिन जो कार्ड खेलने की कोशिश Arvind Kejriwal ने आज की है वो बहुत अहम है। सबसे पहला कार्ड कि अगर इंडिया अलायंस को वोट दिया जाता है तो उनको एक जून के बाद जेल जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक इमोशनल कार्ड है जो Arvind Kejriwal खेल रहे हैं। इसके साथ साथ उन्होंने उन मुद्दों को उठाया जो Haryana के आम लोगों के बीच एक अहम मुद्दा है, चाहे वो अग्निवीर का मुद्दा हो या फिर ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा हो। कुल मिलाकर Arvind Kejriwal अपने पुराने चुनावी वादों के साथ राष्ट्रवादी मुद्दे जैसे कि अग्निवीर और साथ साथ में चीन की जमीन वापस लेने जैसे मुद्दों को Haryana की भूमि पे उठाते हुए सुनाई दे रहे हैं। वीडियो सहयोगी लोकेंद्र के साथ मैं अमित भारद्वाज, Kurukshetra, aaj tak.